Hello guys, मेरा नाम है प्रतीक गुपता और हम Chemistry Revision Series को आगे बढ़ाते हुए आज एक सिंगल शॉट में Elkine Revise कर लेंगे और जल्दी से जल्दी इसको कोशिश करेंगे कि ये खतम हो जाए जो लोग यहाँ पे नए हैं पहली बार देख रहे हैं मैं IIT Bombay से graduate हूँ, co-founder हूँ और chemistry पढ़ाता हूँ इसरल के अंदर तो शुरू करते हैं एकदम जल्दी जल्दी से पर आराम आराम से उससे पहले जो हमेशा का हमारा मंत्र है उसको एक बार recite कर लेते हैं कि पढ़ाई करो, प्रचंड करो जैसे जैसे आप लोग के exam पास आते जा रहे हैं, मन में थोड़े से बुदबुद उठने लगे हैं, बटरफ्लाइज होने लगे हैं उनको control में रखना है, good nervousness रखनी है, कि हम अपने toes पर रहें, पर डर के मारे time waste नहीं करना है जो भी होगा, अच्छा होगा, हम सब मिलके फोड़ेंगे, ठीक है? चले आगे, चले तो भई, alkynes, तो alkynes को सबसे पहले तो आपन मौप देखने वाले हैं, यह मौप क्या होता है? method of preparation, ठीक है? इसको हम short form में क्या होता है? मौप, मौपड वाली feeling आती है, यह से मौप से, ठीक है? तो jam dihyalide से आप बना सकते हो, मैंने आपको थोड़े ताइम पहले सिखाया था कि jam और vicinal दो तरीके की होती है, ठीक है? पहले हम jam dihyalide से किस तरीके से alkyne बनता है? वो देख लेते हैं, quickly, बहुत जल्दी, फिर vicinal से भी देखेंगे, ठीक है भई? तो हम क्या कराते हैं? dehydrogenation agents को use करते हैं, जैसे कि NANH2 या फिर alcoholic KOH, या फिर ROH प्लस RNA, alcoholic KOH का मतलत है? ROH प्लस RNA, ठीक है? होता क्या है? यह मेरा क्या है? jam dihyalide है, jam position मतलब 1 carbon पे 2 group, jam alcohol मतलब 1 carbon पे 2 alcohol, jam halide मतलब 1 carbon पे 2 halide, इस तरीके की position को क्या बोला जाता है? इस तरीके की position को jam बोला जाता है, अब जब मैं इस पे alcoholic KOH का reaction करवाऊंगा, तो आपको भी पता है, कि यहाँ पे E2 mechanism लगता है, यह जो alcoholic KOH है, इस H को खाना शुरू कर देगा, तो इस वाले के electrons anti reaction के through, यह वाले जो bond के electrons यह इस तरफ shift रहने लग जाएंगे, तो यह carbon दु हुआ यह कि, यहाँ पे एक double bond बन जाएगा, यह H निकल जाएगा, यह X निकल जाएगा, और कुछ आपका इस तरीके का product आपके पास यहाँ पे बन जाएगा, इसके बाद जो है, हम एक चीज यह देखेंगे, अगर मैं अभी आपको देखो, इसका reagent बताता हूँ, अगली अच्छा base है, ज्यादा अच्छा base की ज़रुत क्यों पड़ी, क्योंकि जब यहाँ पे double bond आगया, तो यह जो electron है, जो lone pair है, यह resonance करने लग जाता है, तो जो CX bond है, जिसको हमको तोड़ना है, वो strong हो जाता है, तो उसको तोड़ना मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए हमको थोड़ा सा और अच्छा पहलवान चाहिए है, ताकि वो इस H को बिना कुछ सोचे समझें, यहाँ से निकाल ले, जिसके कारण इस X को बाहर निकालना पड़े, क्यों, क्योंकि हम चाते हैं, यहाँ पे एक और bond आए, तो अगर यह वाला H कटेगा, और यह वाला X यहाँ से करते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे कंपाउंड बना, जो हैलोजन और जिसके एलकीन के ओपर हैलोजन जोड़ा था वो बना, वो थोड़ा सा जादा स्ट्रॉंगर bond है, तो उसको तोड़ने के लिए रिएजेंट भी स्ट्रॉंगर लेना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर, चलिए विसिनल डाइलाइट से भी हमारा काम हो जाएगा, यह जितने भी रियाक्शन है, E2 मेकानिजम के थूरू जो होते हैं, यह सब एंटी एडिशन के थूरू प्रोसीड करते हैं, यह हम लोग अलरड़ी सीख चुके हैं, एलकॉलिक के वेच लूंगा, तो यह वाला एक HX बा पहुँच गए, हम लोग अलकाइन पर पहुँच गए, चलो यह एक और तरीका हो गया, अब हम टेट्रा हेलो अलकेन भी ले सकते हैं, जैसे हमने एक दो हाइडरोजन थे, अगर मालो मैं चारो के चारो हेलोजन लगा दूँं, किस तरीके से, कुछ इस तरीके से, तो क्या ह मैंने यह पर zinc dust लिया है metal का काम क्या होता है electron देना क्या काम होता है metal का बूल गहीं क्या electron देना काम होता है जैसे यह electron देगा तो X की ऐपर minus charge यह carbon से वो ज़लगा मुझे तेरी जुरत निया här यहाँ से निकल तो carbon पर minus charge यह carbon पगला हो जाएगा कि अरे मेरे पर माइनस चार्ज कहा सा गया मैं क्या करूँ तो वो ये electron को इदर डालेगा इस x को बाहर कर देगा तो double bond आ जाएगा पर zinc है metal तो देगा दुबारा से metal देगा तो इस electron इस x के ओपर माइनस चार्ज ये अपने electron इदर डालेगा तो ये वाले x को बाहर कर देगा यहाँ पर भी कुछ इस तरीके से anti-edition होते हुए similar सा ही mechanism है बस यहाँ पर आपने क्या किया कि base ना लेकर metal ले लिया ताकि ये halogen को बाहर भगाया जा सके आपका main aim ये है halogen को बाहर भगाना तो आपके बस क्या बन जाएगा कैसा ऐसा तो यहाँ पर double bond बन गया था और ये वाला group बाहर हो गया था ठीक है अब जहां हमको alkyne बनाना है तो हम क्या करेंगे हम ऐसा कुछ compound यूज़ कर लेंगे जहाँ पर यह double bond है तो यह दोनों group यहाँ से बाहर निकल जाएंगे यहाँ पर क्या आ जाएगा एक triple bond आ जाएगा और मेरा compound किस तरह से बन जाएगा मेरा compound कुछ इस तरीके से बन जाएगा CH triple bond CH यह एक acetylene कहलाता है acetylene जो है बहुत important है welding में बहुत काम आने वाला compound है acetylene torch जब हम IT Bombay में first year में laboratory में जाते थे तो वहाँ पर हमारा एक welding का भी course होता था I think यह तो सब जगे common course होता है engineering के नापे कुछ तो आना चाहिए न हाथ गंदे गंदे तो आने चाहिए न तो welding के course पर हम acetylene torch का actually में use करते थे बहुत feel आती थी ऐसे चश्मा लगा के helmet लगा के पूरा gear actual engineer वाली feel तो coal-based electrolysis के थुरूबी हम alkyne बना सकते हैं ठीक है अच्छा एक बच्चे को question यह भी आ सकता है आना चाहिए science के student हो history के नहीं हो जिदने question करोगे उतना बढ़िया कि भाया acetylene में ऐसी क्या खास बात है खास बात यह है कि जब हम इसको जलाते हैं तो खूब अच्छी खासी heat evolve होती है so this is a good fuel ठीक है भई higher alkynes का हम जैसे मालो हम आपर पास एक छोटा alkyn हम ले हमने ये वाला alkyn ले लिया जब हम इसको CH3 mgbr के साथ reaction करवाएंगे तो यह जो CH3 minus है यह अपना खेल दिखाएगा और यह क्या करेगा यहाँ पर acidic hydrogen present होने के कारण इस वाले edge को उड़ा के लेके चल जाएगा CH4 बना लेगा तो minus charge किस carbon पर आ गया इस carbon पर minus charge आना भी चाहिए है क्यों? क्योंकि यह SP hybrid है यह SP3 hybrid है एक बाँ बताओ SP hybrid ज़्यादे electronegative कि SP3 hybrid सर, SP hybrid ज़्यादे electronegative तो negative charge ज़्यादे electronegative के पास कि कम electronegative के पास सर, कैसे बात करे हो ज़्यादे electronegative के पास तो हमने कम electronegative से ज़्यादे electronegative पे negative charge भेज दिया यहाँ पर acid base reaction हो रहा है यह तो अपना base है यह अपना acid है तो एक बाद हमको क्या सीखने को मिली कि जो Elkine का Hydrogen होता है Terminal Elkine का मतब जब यहाँ पे एक Hydrogen present है इस bond के साथ Attach तो वो Acidic Nature का होता है ठीक है? कौन से H Acidic होते हैं या Inorganic में आप सीख सकते हो यहाँ पे मैंने थोड़ा सो उसका एक हिंट भी आपको दे दिया जो समझदार है समझ जाएगा नहीं समझदार होगा वो आगे समझ जाएगा पर हर बच्चा E-Saral से पढ़ता हुआ पढ़ेगा जरूर पढ़ाई को इतना सरल बना देंगे E-Saral Education सरल चमका दिमाग में आया की नहीं आया बच्चे बच्चे तक पहुँचेंगे हमारा यार मिशन ही यही है Education को affordable, accessible and thoughtful बनाना आपको interest जगाना पढ़ाई का तो मेरा क्या बन गया कुछ इस तरीके से compound बन गया अब जब यह compound मानलो RI पे attack कर रहा है RI मतलब ऐसा कुछ, iodine है तो यहाँ पे minus charge होने के कारण यह जाएगा, इसको लात मार के इसको बाहर भगाएगा, यह बोलेगा carbon पे negative charge अच्चा है, halogen को दिया जाए तो यहाँ पे substitution type का reaction हो रहा है substitution ही हो रहा है, और मेरा बन जाएगा RC, triple bond CH और MGBRI तो यह भी ionic compound बनके खुश, और यह भी non charged होके बहुत ही शांदार तरीके से खुश, तो आप Grignard reagent से, काफी important reagent है, alcohol ether का जब revision करेंगे तो और detail में पढ़ेंगे, इससे आप higher alkyns बना सकते हो, आपने छोटू alkyn लिया, 2 carbon का और कित्ते का alkyn बना दिया, 3 या फिर उससे ज़्यादा carbon का अपने alkyn बना दिया, तो छोटू alkyn से बड़ा alkyn, ठीक है चले, ethine या acetylene जो मैं बता रहा था, बहुत important compound है, इसका अगर हमको preparation करना है, क्योंकि आपको industrially use लेना है तो commercial level पे बहुत ज़्यादा इसका preparation होता है, तो आप metal carbide से इसका preparation करा लेते हो ठीक है, पानी डाल दो आप calcium carbide पे, calcium carbide में होता क्या है कि C111 C है, minus charge है, minus charge है इधर से H लियाएगा, एक और से H लियाएगा तो 2H लेने के बाद क्या बन जाएगा CH111 CH तो calcium carbide से भी बना सकते हैं, ठीक है haloform से भी बना सकते हो, CHI3 CHC3, यह होता है, iodoform बहुत famous reaction है, आगे पढ़ेंगे यह होता है, haloform बहुत famous reaction है, आगे पढ़ेंगे chloroform होता है, मतलब halo को काटके, जो भी आपके पास halogen है, उसका नाम लिख देने का तो यह हो गया chloroform, यह हो गया iodoform, ठीक है, बहुत शांदार तरीके, देखो आपको जो E-saral की सबसे बड़ी ताकत है ना, visualization उसका एक नमूना पेश करते हैं, जो हमने lectures में बहुत अच्छे से लिया हुआ है हम क्या करते हैं, दो mol लेंगे CHI3 के 6 अपन silver के metal ले लेंगे, तो CH triple bond CH मिल जाएगा, आपको क्या पता है, इसका काम क्या है, electron देने का, आप देखो इसको अपन visualize करते हैं, यह आपके वास एक CH triple bond आई, यह आपके वास एक CH triple bond आई, यह AG क्या करेगा एक electron फेकेगा, किसकी तरफ, इस iodine की तरफ, तो यह iodine जो है, अपना बोलेगा, कि मैं तो AG के पास आया, आया, आया क्यों, क्योंकि AG ने electron lose करते ही कौन सा charge देख लिया, प्लस charge उसके उपर आ गया, जब iodine पर negative होगा, तो क्या हो जाएगा, positive और negative का attraction हो जाएगा तो जैसे यह attraction होगा, तो यह AG बोलेगा, यार iodine तुम मेरे पास आजा, तो यह जो iodine है यह सब इनको खा जाएगा, एक एक करके तो यह पूरा अलग हिस्सा हो जाएगा, कैसे सबसे पहले यह एक iodine को अपने पास बुलाएगा और जैसे मैं 6 AG लाँगा वो बाकी iodine को भी अपने पास बुला लेंगे तो यह तो बिचारे रोना शुरू होगा होगा इनका तो कि iodine तो छोड़के चले गए सिमरन तो छोड़के चली गई अब आउजी क्या करेंगे तो वो अपनी बिरादरी के लोगों के साथ में रहेंगे तो यहां पर यह लोग भी बिल जाएंगे और कुछ इस तरीके से बन जाएगा तो जो भी iodine था वो silver के पास carbon carbon की दोस्ती है टूट तो वो आपस में एक दूसरे के साथ तो इसे के साथ यह अपने सारे method of preparation होए अब chemical property alkyne के बीच में तो महा युद्ध छिड़ा हुआ है क्योंकि इतने सारे electrons इतनी इसी जगे पर है तो यह तो बहुत अच्छे से reactive होता है high electron density होती है क्योंकि 2 pi bond है तो this is a reactive compound क्या है यह भीया यह एक reactive compound है चलिए तो चलो chemical properties देख लेते है एक तो high electron density है इसके reactiveness के पीछे और दूसरा acidic hydrogen है जो हम पहले ही देख चुके तो अलग-अलग चीजों से अलग-अलग type के reaction होता है सबसे पहले हम addition reaction पढ़ने वाले है हम जब किसी चीज को add करेंगे तो तो सबसे पहले तो वही अपना catalytic hydrogenation hydrogen के साथ react करके यह क्या कर सकते हैं alkene भी बना सकते हैं और alkene भी बना सकते हैं अगर poison catalyst नहीं डाला तो alkene बन जाएगा और अगर poison catalyst डाला तो या तो trans-alkenne बन जाएगी birch reduction के case में या सिस-alkenne बन जाएगी कि सारे electrophilic addition होगा क्यों? electrophilic addition इसलिए होगा कि क्यों C triple bond C का मतलब क्या है? 6 electrons बहुत सारे electrons एक ही जगे पर तो जब सामने कोई electron से प्यार करने वाला आएगा जैसे कोई बच्चा है candy store में जाता है तो वो खुद को रोक नहीं पाएगा जाके electron के pull के चक्कर में वाह जाके वो add हो जाएगा ठीक है? So characteristic reaction of alkynes is electrophilic addition reaction पर जो alkyn की reactivity है electrophilic addition की तरफ ये alkyn से कम है ये सबसे important बात है कि अगर मैं electrophilic addition reaction इसको EAR भी बोला जाता है इसकी rate of reaction की बात करूँ तो alkyn की जादा होती है alkyn से वैसा क्यों होता है? चलो उसको समझते हैं देखो reactivity order तो मैंने आपको बताई दिया बाई, alkyn के बीच में तो electron के उत्ती संख्या होती नहीं है तो वो तो क्यों ही जादा react करेगा पर alkyn जादा rate से react करते हैं उसका reason है कुछ ऐसा जब intermediate बनता है एक electrophile के attack करने पर जैसे मनलो मैं HCL का attack करा रहा हूँ तो SAH plus मिलेगा तो जब मैं attack करा हूँगा alkyn के case में तो एक double bonded carbon पर positive charge आया जब मैं alkyn पर reaction करवाता हूँ तो single bonded carbon पर positive charge आता है तो क्या होता है? single bonded carbon पर positive charge आता है तो this is more electronegative this is less electronegative एक बाद बताओ चलो बहुत आसान सवाल आपसे पूछता हूँ आपको ही बता है कि मैं क्या सवाल पूछने वाला हूँ ज़्यादा electronegative पर positive charge ज़्यादा stable कि कम electronegative पर positive charge ज़्यादा stable सोचो, बूजो तो जानो पताओ ना यार, बहुत आसान है सर कैसे सवाल पूछते हैं आप जो जितना ज़्यादा electronegative होगा उसको positive charge उतना ही कम पसंद होगा क्योंकि उसको तो electron पसंद है तो क्योंकि यहाँ पे double bonded carbon के case में जो intermediate बनीगा वो ज़्यादा stable है तो rate of reaction भी किसका ज़्यादा होगा एलकीन का ज़्यादा होगा ठीक है, चलें आगे जैसे मैं halogen का addition कराता हूँ तो halogen की reactivity का order होता है यह fluorine इस case में react नहीं करता है वो unreactive होता है ऐसे वाले cases में ठीक है, क्योंकि उसको तोड़ना i2, ठीक है बात आई, समझ में चलें so, हेलकाइन, Cl2 और Br2 के साथ तो dark में react कर लेते हैं मेटल हेलाइट की presence में और dye या tetrahello derivative बनाते हैं तो reaction क्या होता है, reaction होता है कुछ ऐसा, यह FeCl3 का क्या काम है FeCl3 का काम है Cl plus को generate करना FeCl3 क्या करता है Cl plus को generate करता है कैसे, यह Fe है, इसको chlorine बहुत पसंद है, तो यह दो chlorine जो साथ में घूम रहे होंगे, उसमें से एक को बहला फुसला के अपने साथ ले जाएगा और electron भी अपने साथ ले जाएगा क्योंकि इसको effectively तो electron पसंद है तो इस पे क्या जाएगा, positive charge तो बहला के फुसला के पता भी नी चला एक क्लोरीन को positive charge बनाके छोड़ दिया जैसे ही एक क्लोरीन पे positive charge आए आपको क्या बता, यह क्या करना शुरू कर देगा यह हमारा standard तरीका है हिलना, इसकी जिंदगी खराब हो गई है तो यह क्या बोलेगा, इस वाले alkyne से मदद मांगने आएगा कि तेरे पास तो बहुत electron है भाईया मेरे को जोड़ लेना अपने साथ तो यह bond break होगा, इधर positive charge आजाएगा मेरा final क्या बन जाएगा एक बार यह, फिर बार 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 addition होना चालो हो जाएगा, क्योंकि CL प्लस रुकेगा नहीं, तो आपका क्या बन जाएगा यह tetra hello derivative बन जाएगा tetra क्यों, क्योंकि 1, 2, 3 और 4, 4 chlorine है, तो क्या बोलेंगे tetra अगर 2 chlorine जोडते तो क्या बोलते, die ठीक है, so this is a method of making tetra hello derivative, चलिए आगे चलते हैं, अब अगर मार लो हमने unsymmetrical एलकीन ली, तो यह इधर 1 टूटेगा, यह CL plus पर attack करेगा plus बीच वाले carbon पर आएगा, और जैसे बीच वाले plus carbon पर आएगा, मदब carbon पर plus आएगा, तो यह अपना non classical cation की तरह से behave करेगा आपको याद है, अपने अलकीन पर same reaction करी थी, नहीं करी थी, तो अलकीन का revision lecture जाकर देखो, नीचे description में आपको link मिलने वाला है उसका यह इस पर अंदर के अंदर ही attack कर देगा ठीक है, incomplete octate है, तो अंदर के अंदर attack हो जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा फिर Cl- आएगा, तो वो क्या करेगा कि anti- addition करेगा, तो कौनसा addition होएगा, anti- addition होएगा और आपको यह मिल जाएगा फिर इस हैलकीन पर दुबारा से एक बार reaction हो जाएगा, ठीक है FeCl3, Cl2 के case में और 4 chlorine आपको मिल जाएगे, यह basically मैंने आपको mechanism बता दिया इस तरीगे से लिखके कि कैसे हो रहा है ठीक है, चले आगे चलते है, tetra chloride हमको मिल गया halogen acid को भी आप add कर सकते हो HX को, ठीक है Marko Nikov के according addition होता है यह इसका सबसे important पार्ट है कि Marko Nikov के according addition होगा Marko Nikov के according मतलब जहाँ पे ज़्यादा hydrogen है hydrogen उदर जाके जुड़ जाएगा और दोनों time Marko Nikov पे होता है पहले तो triple bond से double bond बनेगा और फिर double bond से single bond बनेगा दोनों time कैसा addition करना है Marko Nikov addition करना है और vinylic cation यहाँ पे form हो रहा है तो अब आप सोचोगे कि sir vinylic cation form हो रहा है तो carbogatine rearrangement भी होना चीए नहीं होगा और यहाँ पे electrophilic species क्या है पिछले case में तो CL plus था पर यहाँ पे आप HCL ले रहे हो तो H plus electrophilic species होगा तो यह bond उदर तोटेगा यह H plus को खा के आएगा इधर positive charge बनेगा यह X minus इधर attack कर देगा तो मेरा क्या बन जाएगा एक बार तो यह बनेगा RC double bond CX तो बारा से जब attack होगा तो फिर मेरा यह बन जाएगा और product कैसा बना Marko Nikov rule के according मना Hydrogen वहाँ पे गया जहाँ पे already Hydrogen present था ठीक है So जब भी हम Hydrogen Halide या फिर Halogen यह अपना HCL, HI, HBR टाइप के compound है इनको add करते हैं तो Marko Nikov rule के according addition होता है और आपका Gem Halide बनता है क्या बनता है? यह Gem Halide के formation का तरीका हो गया ठीक है? चलिए बहुत बढ़िया तो Gem Di Halide यहाँ पे आपके बन गए ठीक है? अगला reaction देखते है अच्छा एक बाद और इस particular reaction में अगर मैं HX के reactivity देट पूछू तो क्या होगा? तो वो होगा अपना HI more than HBR क्योंकि इसमें मेरे को H plus चाहिए है सबस्याद H plus कौन देगा? जो जुतना अच्छा acid होगा कौन सबस्याचा acid होता है? जिसका conjugate base सबसे stable होता है और यहाँ पे जो conjugate base की stability है वो किस से decide होती है? size से decide होती है नहीं समझ में आ रहा तो GOC का revision जाके देख सकते हो ठीक है? चलिए आगे चलिए HOX का addition कराता हूँ यह अच्छा reaction है Alkyns, Hypo Allis Acids के साथ Marconico of Rule की according addition कर लेते हैं और Gem Diol बना लेते हैं जो की unstable होते हैं जिससे एक water का molecule बाहर निकल जाता है और उससे या तो Hello Aldehyde बन जाता है या Hello Ketone बन जाता है सर ये कौन सी भाषा में बात कर रहे हो? Chinese है की Japanese है की क्या है? सही बात है reaction करके दिखा दो ना अंगरी जी का है लिखनी है? चलो तो ये activity order पर बाद में आएंगे ठीक है? HOCl का जाता होता है HOBR का फिर उसके आद HOI का या आप चलो याद ही कर लो अभी समझाने बैटेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा जब मैं RC triple bond CH का HOCl के साथ reaction करवाता हूँ तो मेरा क्या बनता है? RC double bond O CHCl2 कैसे बनता है? चलो देखते हैं मेकैनिजम पर थोड़ा सा इस पर रोशनी डालेंगे यहाँ पर चलो एक बाद बताओ मिरको यहाँ पर मिर पास HOCl है तो यह तो OH पर प्लस बनेगा यह CL पर प्लस बनेगा क्या लगता है आप लोगों को? जनता जनारदन को क्या लगता है? कि किस पर positive charge आएगा? बताओ कैसे डिसेड करोगे? सर, electronegativity के basis पर electronegativity किसका ज़्यादा? सर, CL का ज़्यादा किसका ज़्यादा? सर, OH का ज़्यादा जोदा electronic पर positive charge दालू कि कम electronegativity पर positive charge दालू सर, कम पर तो किस पर एगा? CL प्लस बनेगा यहाँ पर जैसे CL प्लस बनेगा वो attack करेगा और वो यहाँ पर attack होके इस वाले carbon पर जुड़ जाएगा तो आपके पास यह बना फिर intramolecular attack होगा non classical cation क्योंकि electrophile के पास क्या है? loan pair है चलिए बहुत बढ़िया तो मेरा इस तरह से कुछ बन गया अब OH- आ जाएगा उड़ता उड़ता cyclic cation को attack करने के लिए और कुछ इस तरीके से यहाँ पर आके अपने पास attack करतेगा चलिए बहुत बढ़िया अब जब इस पे दुबारा से c l plus आएगा फिर से दो option है कि मैं किस तरफ जाऊं तो जिस भी तरफ c l plus जाएगा दो possibility है या तो कार्बो कटाइन इधर बन जाए यह ज़्यादा stable होगा क्योंकि इसके loan pair इसको resonance के तरू stable कर देंगे ठीक है या फिर यह possibility बनती है तो दो possibility है या तो मेरे कार्बो कटाइन को क्लोरीन के resonance से stabilize किया जाए या फिर oxygen के resonance से stabilize किया जाए तो oxygen mesomeric effect में क्लोरीन के comparison में बहुत अच्छा होता है जब हम plus m की series लिख रहे थे जी o c के revision में वहाँ पे हमने ये चीज़ देखी थी तो कौन ज़्यादा stabilize कर पाएगा o h ज़्यादा stabilize कर देगा तो ये reaction अपना हो जाएगा ठीक है ना चलिए अब फिर यहाँ पे plus charge है तो 1 और o h minus आएगा इधर आके जुड़ जाएगा यहाँ पे एक four membered cyclic transition state बन जाती है किसके कारण h bonding के कारण क्या four membered ring में बहुत ज़्यादा strain होता है क्या होता है तो क्या वो sustain कर पाएगा क्या नहीं तो इसके कारण इन दोनो o h में से एक पानी का molecule बाहर निकल जाता है और इधर एक double bond बन जाता है यह unstable species है एक carbon पे 2 h unstable कभी भी नहीं रह सकते है हमेशा कुछ ना कुछ दिक्कत करते रहते है reason क्या है hydrogen bonding से रोक नहीं सकते तो unstability बढ़ जाती है hydrogen bonding होने के कारण कुछ-कुछ cases में भी तो ऐसा हो सकता है और वहाँ से मेरे पास क्या मिल जाएगा RC double bond O CHCl2 चले आगे तो main product क्या बना या तो अपना hello aldehyde बनेगा या hello ketone बनेगा थीक है hypo hellas addition के through चलिए बहुत ही शांदर बात है so dichloro ketones यह dichloro aldehyde इस पे nucleophilic addition reaction भी हो सकता है अब आप पूछोगे कि sir ऐसा कैसे हो सकता है यहाँ पे तो क्योंकि आप ऐसा बोल रहे थे थ्यान से सुनना मेरी बात को आप ऐसा बोल रहे थे कि alkyne के पास electrons ज़्यादा होते है अगर electrons ज़्यादा होते है तो कहीं पे आसपास positive charge तो है यह नी तो यह nucleus कैसे आ गया nucleophilic species कैसे आके attack कर सकती है क्योंकि nucleophilic क्या होती है positive charge loving अब जैसे आप मैं आपको उताता हूँ मेरे पास मान लो यह है इसमें मैंने क्या किया HG जैसे metal से reaction करवा लिया तो वो अपना क्या करेगा कि यहाँ पे आके वो इस तरीके से attach हो जाता है HG और इधर आ जाता है plus इसके पास होता है lone pair तो वो इधर आके attack कर देता है intramolecular, non classical cation तो species क्या बन जाती है यहाँ पे HG, यहाँ पे bond और यहाँ पे plus क्या अब आपको यहाँ पे positive charge दिख रहा है क्या? दिख रहा है सर तो क्या आपके nucleophile attack कर देगा क्या? कर देगा सर product बन जाएगा चलिए बहुत बढ़िया so अगर हम यह लेते हैं HGSO4, dilute H2SO4 तो आपको पता है dilute H2SO4 में बहुत सारा पानी होगा तो nucleophile कौन बन जाएगा? पानी तो जब यह वाली species मेरी बनेगी यह वाली मेरी species बनेगी यहाँ पे और यहाँ पे HG plus बनेगा और इधर भी bond आ जाएगा ठीक है? थोड़ा चाजीब bond बन गया है यहाँ पे plus charge तो यहाँ से OH आ जाएगा उड़ता उड़ता इसको खोल के इस तरीके से कुछ करा लेगा final product मेरा बन जाता है कुछ इस तरीके से और आपको तो पताईए है कि जब भी ऐसी condition arise हो जाती है तो totomyrism हो जाता है enol जो है यहाँ पे unstable है वो किस form में convert हो जाएगा? वो अपना aldehyde form में convert हो जाएगा तो totomyrism के थुरू मिरेको finally क्या मिल गया? aldehyde मिल गया और अगर मैं यहाँ पे RCH double bond मदब RC triple bond CR बना लूँगा तो मिरेको क्या मिल जाएगा? ketone मिल जाएगा तो aldehyde भी बन सकता है और ketone भी बन सकता है यहाँ पे मैं करूँगा तो यह product बनेगा फिर यहाँ पे मेरा enol unstable होने के करण toutomyrism totomyrism से मेरे को क्या मिल गया? ketone मिल गया ठीक है? clear? तो जब मैं nucleophilic addition reaction करवाता हूँ तो या तो aldehyde मिलेगा या फिर ketone मिलेगा चलिए आगे चलते हैं बहुत ही बढ़िया oxidation reactions की अगर हम बात करें तो combustion combustion तो बहुत general है इस तरीके आप आराम से formula निकाल सकते हो major बात क्या है? कि आपके CO2 मिलेगा H2O मिलेगा और ठेर सारी आपको heat मिलेगी याद आ रहा है? acetylene torch welding के लिए बहुत सारी heat यहाँ से वो heat आती है ठीक है? चलिए शाबाश combustion of acetylene is used for welding and cutting of metals यह सो मैंने आपको बताई दिया यह काफी important एक चीज है तो इसको आपको दिमाग में back of the mind रखना है आपने इस पर क्या करा सकते हैं? acidic k-mino4 या k-2-Cr2-O7 से oxidation करा सकते हैं जिससे monocarboxylic acids में convert हो जाती है अपनी alkene कैसे होता है? चलो इसका reaction लिख के बताई दो mechanism उतना important नहीं है जैसे मानलो मिरे पास यह है तो इससे मेरा क्या बन जाएगा? R-C-C-O-O-H यह मेरा form हो जाएगा तो यहाँ पर क्या हो गया? मेरा oxidation मेरा यहाँ पर हो गया mono carboxylic acid एक अकेला carboxylic acid बनता है चले बहुत बढ़िया ozonolysis भी आप यहाँ पर करवा सकते हो दोनों SP carbon atoms किस में convert हो जाएगे? इस particular group में convert हो जाएगे तो यहाँ पर भी आपके अज दो तरीके बनते हैं या तो आप oxidative ozonolysis करा लो या फिर reductive ozonolysis करा लो जब मैं यह करवाँगा यह मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ozonolysis हम already करा चुके हैं तो यह species बनेगी एक nascent oxygen भी आ जाएगा इससे जो इसको further oxidize कर देगा जब वो further oxidize करेगा तो इस bond को तोड़के इधर भी OH लगा देगा और इधर भी OH लगा देगा अब आप पूछोगे कि sir ऐसा क्यों आप single bond क्यों तोड़ रहे हो double bond तोड़ रहे थे तब तक तो हमने कुछ नहीं बोला आपकी बात मान लिए और कर भी कह सकते है single bond क्यों तोड़ रहे हो sir आप भाईया इस oxygen ने इस carbon के साथ अत्या चार कर रखे होंगे की नहीं sir बिल्कुल कर रखे होंगे electron खीच रखे होंगे अच्छा तो उसके कारण इस पे क्या आएगा delta positive क्या ये carbon अकेला अलग है क्या नहीं क्या आएगा delta positive दो same charge पास पास क्या होगा तो क्या होगा bond खचाक टूट जाएगा तो ये बिजली गिरेगी और ये टूट जाएगा और उस मौके का फाइदा हुटा के वे यहाँ पे एक OH रख जाएगा इस तरीके से तो मेरे पास क्या बन गया इस वाले का तो HCOOH बन गया और इस वाले का CS3COOH बन गया और अगर यहाँ पे और नेसेंट ऑक्सियन अविलिबल होगा तो ये HCOOH CO2 प्लस H2O में कनवर्ट हो जाएगा जब मैं रेडक्टिव ओजोन ओलिसिस करा रहा हूँ तो H2O तो बनेगा ही नहीं तो कंपाउंड यहीं पे आके ठहर जाएगा ठीक है अच्छा question है आप इसको अपने copy में लिखके या कुछ भी screenshot कीचके इसको रख सकते हो अपने पास चलिए आगे चलते है substitution reaction भी show करता है तीक है substitution reaction कैसे आपको यादे ना मैंने बताया था कि ये वाला H acidic होता है तो H को हटा के कुछ और लगा देने का है न सिर्फ 1 LKIN Terminal LKIN ही ये वाला काम कर सकते है जिसमें एक acidic hydrogen present है सिर्फ वो ये काम कर सकते है और वो acidic character show करते है तीक है न acidic character क्यों show करते हूँ मैंने आपको बता दिया था ये देल माइनस है देल प्लस है तो ये H acidic हो जाता है चलिए बहुत बढ़िया सो एक question के तुरू आपको जितने भी cases है वो समझा देता हूँ आपके दो compound given है एक A तो जो है वो terminal LKIN है और जो B है वो terminal LKIN नहीं है तो ये तो substitution reaction देगा acid based reaction यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे नहीं होगा सो for example मानलों मैं tolerance reagent लेता हूँ ammonical cuprous chloride लेता हूँ BR2-CCL4 लेता हूँ और buyers reagent लेता हूँ तो हम इन दोनों के reagent को कैसे distinguish कर सकते हैं BR2-CCL4 और buyers reagent को आप डालते हो जानते हो मतलब जब भी डालते हो तो क्या होता है जब भी unsaturation होगा मतलब double bond या triple bond होंगे तो इनका color fade हो जाएगा तो इस case में भी color fade होगा इस case में भी color fade होगा पातसोंच में आ रही है तो ये कौन है? test of unsaturation देने वाले हैं ये तो आप क्योंकि मैं unsaturation है तो मैं 3 और 4 मैंसे किसी को भी डालूंगा तो दोनों के color क्या fade मतलब दोनों के color क्या हो जाएंगे? fade हो जाएंगे तो मैं को पता चलेगा कि कौन किसमे है? नहीं distinguish करने का मतलब क्या होता है? आप दो आदमी में कैसे distinguish करते हो? यार इसका चेहरा अलग है इसका चेहरा अलग है जैसे ही मैंने 3 और 4 डाला A and B एकतम सेम तरीके से behave करेंगे तो distinguish कर सकते हैं क्या नहीं? अब सवाल आता है कि सर्ट टॉलेंज रिजेंट क्या होता है? टॉलेंज रिजेंट होता है AGNO3 प्लस NH4 OH तो जैसे मालो मैंने जब ये डाला इधर तो ये AG क्या करेगा? हाइडरोजन की जगे खुद को लगा लेगा और ये एक white precipitate होता है तो शायद आपको पता नहीं चल रहा पर इस टाइम पे हम practical organic chemistry का revision भी साथ साथ में करते जा रहे हैं तो जब भी मैं tolerance reagent मिलाता हूँ किस पे? one alkyne पे तो मेरे को क्या मिलता है? white precipitate terminal alkyne के अलावा ये जो बीच वाला alkyne है इस पे मिलेगा क्या? नहीं क्यों? क्योंकि यहाँ पे acidic hydrogen present नहीं है चलिए बढ़िया तो tolerance reagent से हम distinguish कर सकते हैं terminal alkyne को and non-terminal alkyne को ठीक है भई? तो अब सेम तरीके से ammonical cuprous chloride जो होता है इसके उपर लिखाई में आ गया ये वो होता है CO2, Cl2, NH plus NH4, OH तो AG की जगे यहाँ पे क्या डल जाएगा? CU डल जाएगा और ये कैसा precipitate होता है? red precipitate होता है तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि हमने terminal alkyne पे कोई सा reagent डाला और एक red color का precipitate बना तो reagent कौन सा होगा? ammonical cuprous chloride मतलब CO2, Cl2 प्रस NH4, OH तो यह अच्छा question है इसको भी screenshot लेके रख सकते हो आया समझ में? नहीं आया हो तो दुबारा से एक बार चलाखे देख लेना देखे? पक्का? छोड़ना मनते हैं चलो, आगे चलते हैं cyclic polymerization यह वाला IAT का या फिर NEET का या फिर BORD का one of the most favorite profile है बेंजीन बनाना उनको पसंद होता है चाहे वो alkyne से हो alkyne से हो या alkyne से हो तो हम क्या करते हैं? reaction कुछ ऐसा कराते हैं जब हम इसको red hot iron tube के उपर छोड़ देते हैं तो यह महाशय बेंजीन में convert हो जाते हैं ठीक है? इसको बहुत important है दिमाग में रखना है चलिए अगर मैं इसको ऐसा करूँ red hot iron tube में तो यह तो बेंजीन में convert हो जाएगा और alternate carbon पे एक CH3 लग जाएगा और यह J advance 2018 में आया हुआ question भी है और यह इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मैसी टाइलीन नाम important है सिर्फ वो नाम याद कराने के लिए यह वाला question यहाँ पे लिया है तो हम क्या डाल क्या बन जाएगा मनलब यहाँ पे? यहाँ पे बन जाएगा मैसी टाइलीन चलिए बहुत बढ़िया तो इसके साथ हमारा Elkine का revision खतम देखो यह वीडियो जो भी देख रहा है न उनको बहुत फाइदा हो रहा है इससे quickly करीब करीब भी आपका आदे घंटे में यार पूरा Elkine revise हो गया खुद से पढ़के भी नहीं हो सकता है इतनी जल्दी तो same physics में भी चल रहा है उन सब वीडियो को देखो आपको बहुत फाइदा करने वाला है जो 12th के बच्चे हैं उनको ऐसा लग रहा है यह तो 11th का है पर आपके competitive exam के point of view से बहुत important है और यही सेम, organic में दिक्कत यही है हम एकदम सीधा 12th का revise नहीं करा सकते क्यों? क्योंकि उसमें problem यह हो जाएगी कि आपको यह basic जब तक समझ में आएंगे आगे का कुछ समझ में नहीं आएगा तो आपन फटा-फट सा hydrocarbon कार्बन खतम करेंगे अगले एक lecture में one shot में aromatic को खतम कर देंगे और अगर आपको ऐसा लगर आया है कि यह lectures आपके help कर रहे हैं और आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को जरूर subscribe कर लेना रोज कुछ न कुछ अच्छा अच्छा आता रहता है आपका बहुत फाइदा होगा और बेल आइकन दबाले ना तक कि अगला revision वीडियो आएगा या strategy वीडियो आएगा या topper interview आएगा या कुछ भी आएगा तो आपका वीडियो miss नहीं होगा खतम करेंगे ठीक है पढ़ाई करो प्रचंड करो और फोड़ना है रुकना नहीं है चलिए फिर मिलते हैं